आज जैसे सुबह सुबह मैं उठी ना, ऐसे ही बच्चों लोग का फरमाइश हो गया कि मम्मी आज कुछ अलग नाश्ता बनाओ। समझ में नहीं आया मैं क्या अलग से नाश्ता बना के ये लोगों को दूं। तो आज मेरे यहाँ किचन में पड़ी थी सोयाबड़ी, जिसे बहुत से लोग सोयाबीन बोलते हैं, और इसे हमने भिगो के अच्छे से रख दिया है। तो समझ में जब ना कुछ आए तो कभी-कभी इस नाश्ते को आप एक बार ज़रूर से ट्राई करें, बहुत ही अच्छी बनके तैयार होती है। तो सोयाबीन को यहाँ पे हमने भिगो के अच्छे से रख के पानी से, दो पानी से धुल के यहाँ पे हमने मिक्सी के जार में डाल दिया है। याद रखें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल पानी को निचोड़ लें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने दरदरा ही पीसा है, बिल्कुल बारीक नहीं बनाना है, दरदरा ही रहेगा तभी आपका बनेगा। तो एक बाउल में इसे हम निकाल लेते हैं। तो हमने लिया है एक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा हम डालेंगे यहीं पे हरी मिर्च, लहसुन, और यहीं पे डाल देते हैं धनिया। धनिया बहुत ही अच्छा स्वाद देता है, इसीलिए डाल रहे हैं। सभी को यहाँ पे हमने दरदरा पीस लिया है। जैसे हमने सोयाबीन को पीसा है, सेम उसी प्रोसेस पे हमने धनिया को, प्याज को भी पीस लिया है। तो आप देख सकते हैं, आप चाहें तो यहाँ पे बारीक बारीक भी काट के डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप पीस के बनाएंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट देता है। यहीं पे हम डाल देते हैं काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे हम गरम मसाला, थोड़ा सा डालेंगे जीरा पाउडर, और थोड़ा सा डाल देते हैं लाल मिर्च का पाउडर। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। आधी नींबू का जूस को हमने यहाँ पे डाल के अच्छे से मिला लिया है। तो हमें अभी इसमें डालना है बाइंडिंग के लिए बेसन। तो देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। यहीं पे हम डाल देते हैं एक बड़े चम्मच से आधा चम्मच बेसन, थोड़ा सा और डाल देते हैं। अगर ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा बेसन हम और डालेंगे, क्योंकि बाइंडिंग के लिए हमें बेसन ही चाहिए। तो चलिए हाथ से इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इस नाश्ते को बनाने के लिए आपके पाँच से सात मिनट लग सकते हैं। बहुत ही जल्दी ये नाश्ता बनके तैयार होता है। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से बाइंडिंग हो रही है, तो हम बेसन नहीं डालेंगे, अगर नहीं होगी तो थोड़ा सा बेसन को हम और डालेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ इस तरह से। देखिए अच्छे से यहाँ पे बाइंडिंग हो रही है। तो चलिए हाथ को अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। हाथों को क्लीन करके थोड़ा सा लगाएंगे हाथों में ऑयल, और इस तरह से हम लेंगे थोड़ा थोड़ा पोषण। तो जैसे हम लोग आलू टिक्की बनाते हैं सेम उसी उतना ही पोषण लेना है। और इस तरह से इसमें क्रैक्स आते हैं, सोया बड़ी का है तो इसमें क्रैक्स आते हैं। तो इस तरह से आप गोला गोला करके बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी थोड़ा मोड़ा क्रैक्स आएंगे तो कोई घबराने की दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखिए एक पीस हमने बना लिया है, एक पीस मैं आपको बना के यहाँ पे और दिखा देती हूँ। इस तरह से हाथ से थोड़ा सा प्रेस कर दें और साइड का जो किनारे किनारे का है हल्का हल्का हाथों से इस तरह से दबाते जाएं। बहुत ही अच्छी और बहुत ही बढ़िया तरीके से आपकी बन जाएंगी बाइंडिंग। तो देखिए यहाँ पे अच्छी से टिक्की हमारी बन गई है।
तो चलिए अब चलते हैं हम फ्राई करने की ओर। तो यहाँ पे रख दिए हैं पेन, पेन में डाल लेते हैं एक दो चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। बहुत तेल में ये नाश्ता नहीं बनता है, कम ही तेल में नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो इस तरह से एक एक पीस हम बिछा देते हैं। तो आप देख सकते हैं इसे हमने मीडियम ही लो फ्लेम पे रखा है। हाई फ्लेम पे अगर रखेंगे तो ऊपर से ये जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इस तरह से आपको चलाते बलाते एक साइड पूरा अच्छे से ब्राउन कर लेना है। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है, बिल्कुल अच्छा देखने में लग रहा है और खाने में तो बहुत कई गुना टेस्टी बना था। तो इस तरह से हम पलट के फिर दो तीन मिनट के लिए हम छोड़ देते हैं। तो इस नाश्ते को आप सुबह के किसी भी टाइम बनाएंगे, शाम के भी टाइम बनाएंगे चाय के साथ, तो बहुत ही अच्छी टेस्टी बनके नाश्ता तैयार होती है। तो देखिए बन गया ना। अब इसे हम दो तीन मिनट अच्छे से भून लेने के बाद इसे थोड़ा सा आंच को बढ़ा देते हैं और इसे कुरकुरा क्रिस्पी तक हम सेक लेते हैं। तो देखिए बहुत ही आसानी से नाश्ता बन जाता है, ज़्यादा झंझट न भिगोना न ज़्यादा कोई काटना पीटना, फटाफट ये नाश्ता बनके तैयार होता है और फैमिली में सभी को बेहद पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स देखिए अच्छे से सीख गया है, इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो मैं यहाँ लाल चटनी, ग्रीन चटनी, दोनों चटनी के साथ सर्व करी हूँ। दोनों चटनी के साथ अगर ये नाश्ता खाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो अगर आज की ये मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए।